अगर आपको ढोकला बनाना मुश्किल लगता है तो आज आपकी परेशानी दूर हो जाएगी, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ग्लास में बनने वाला instant dhokla, जिसे बनाने में आपको ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगेगा और ना ही आपको बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत पड़ेगी। और ये इतना Soft और स्पंजी बनता है कि आप विश्वास नहीं करेंगे कि आपने इसे ग्लास में बनाया है और बिल्कुल आसान तरीके से, स्वाद में एकदम बेमिसाल और बनाने में एकदम आसान। विदाउट फिल रेसिपी है ये ढोकला की, आपको ये स्लाइस ढोकला बहुत पसंद आने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की ये स्पंजी ढोकला की रेसिपी को शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ, आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
ढोकला में सबसे इम्पोर्टेंट होता है ढोकला का बैटर। तो आप देख सकते हैं मैंने छलनी में दो कप बेसन निकाल दिया है और इसे हम छान लेते हैं। तो बेसन को आपको ज़रूर छानना है, इससे हमारा जो ढोकला है बहुत ही एयरी सा बनेगा, Soft और स्पॉन्जी बनेगा। तो इसलिए आप बेसन को ज़रूर छानें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने स्पून्स की मदद से बेसन को अच्छे से छान दिया है। और बेसन छानने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे सिट्रिक एसिड। ये सिट्रिक एसिड आपको बहुत ईजिली मिल जाएगा इसी नाम से, आप इसे नींबू का सत्व भी बोल सकते हैं हिंदी में। और इसे हमें एक छोटा चम्मच डालना है। इसके वजह से इसके अंदर बहुत अच्छी एक खटास आती है जो बहुत अच्छा एक फ्लेवर देती है ढोकला को। इसी के साथ मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है माप से। तो जिस कप से आपने बेसन का माप रखा है उसी कप से आप पानी का माप रखें और सेम मेज़रमेंट ही रखें। तो यहाँ पे एक कप हमने पानी इसमें ऐड कर दिया है। एक कप पानी तो बेसन ने एब्जॉर्व कर लिया है जल्दी से। अब हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप पानी और ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। ज़रूरत के हिसाब से ही आप इसमें पानी ऐड करें बाद में। बेसन को अगर आप छान के यूज़ करेंगे तो ये जो हमारा बैटर है ना एकदम स्मूथ बनता है, कोई भी गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं, बहुत ही ईजिली स्मूथ हो जाता है। इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच जितनी शुगर। तो शुगर ढोकला में ज़रूर डालें, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत ही स्पंजी ढोकला बनता है। साथ ही में नमक डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नमक नहीं डालें। एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से जो ढोकला का कलर है वो बहुत अच्छा आता है, पर बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। अब ये सारी चीज़ें हमने ऐड कर दी हैं इसमें, तो इसे हम अच्छे से विस्क कर लेते हैं। आपको इसे पाँच मिनट के लिए लगातार चलाते हुए विस्क करना है। आप जितना बैटर को विस्क करेंगे, यानी इसको अच्छे से स्टर कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे, उतना ही हमारा जो ढोकला है स्पंजी बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे पाँच मिनट के लिए अच्छे से विस्क कर लिया है। इसमें बबल्स भी दिख रहे हैं, ये अच्छे से विस्क हो गया है। अब हम कुछ और चीज़ें डालेंगे जिससे ढोकला में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो क्रश की हुई एक छोटा चम्मच अदरक डाल देंगे, क्रश की हुई हरी मिर्ची डाल देंगे एक छोटा चम्मच, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ ही में थोड़ी सी हींग डाल देते हैं, हींग से भी बहुत अच्छा एक फ्लेवर आता है। तो फ्लेवर के लिए ये सारी चीज़ें हमने डाल दी है। मॉइस्चर के लिए हम इसमें दो बड़े चम्मच जितना रिफाइंड ऑयल डाल देंगे ताकि ढोकला में मॉइस्चर रहे, वो ड्राई ना लगे खाते समय।
तो इन सारी चीज़ों को हम मिला देते हैं। तो वापस से आपको इसे पाँच मिनट के लिए लगातार चलाते हुए मिला देना है ताकि हमारा ये जो बैटर है बहुत ही ज़्यादा राइज हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे लगातार मिक्स कर लूँगी। टोटल मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है और कंसिस्टेंसी आपको इसी तरह की रखनी है। तो अभी हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये फर्मेंट हो जाए और बाद में हम इसकी तैयारी करेंगे ढोकला बनाने की। तब तक हम ग्रीस कर लेते हैं ग्लास को। तो मैंने यहाँ पे चार स्टील के ग्लास ले लिए हैं जिनमें हम थोड़ा थोड़ा सा ऑयल ड्रॉप करेंगे और इनको ग्रीस कर देंगे। तो ब्रश की मदद से हम इन्हें अच्छे से चिकना कर देते हैं। आप चाहें तो ये ढोकला ग्लास में ना बना करके मोल्ड में बना सकते हैं या कटोरियों में भी बना सकते हैं, उनमें भी ईजिली बन जाएगा। तो ग्लासेस हमारे तैयार हो गए हैं, इन्हें साइड में रखेंगे और बैटर भी हमारा तैयार हो गया है। तो दस मिनट बाद आप ढक्कन खोल के इसे दो मिनट के लिए विस्क कर लें अच्छे से। अभी हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है, बस आपको इसको विस्क कर लेना है ताकि इसमें बबल्स आ जाएँ अच्छे से। और एकदम लास्ट में हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच जितना इनो फ्रूट सॉल्ट। एक छोटा चम्मच आप चाहें तो बेकिंग सोडा डाल सकते हैं अगर आपके पास इनो नहीं है तो। तो इनो डालने के बाद आपको इसको तुरंत ही मिक्स कर देना है एक ही डायरेक्शन में। और इसको मैंने मिला दिया है, आप देख सकते हैं हमारा ये जो बैटर है पहले के अकॉर्डिंग थोड़ा लाइट हो गया है और काफ़ी इसमें एयर बबल्स आ गए हैं। तो यहाँ पे हमारा ये जो बैटर है तैयार हो गया है। तो ग्लास में इसको डालना स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके हम ग्लास को भर देते हैं। हमें इसे सीधा स्टीम करना होगा तो ग्लासेस को भर के हम तुरंत इसे स्टीम कर लेंगे। तो चारों ग्लासेस में मैंने बैटर को भर दिया है अच्छे से। ग्लास को हम थोड़ा सा टैप कर देते हैं और सीधा इसे स्टीम कर लेंगे। ये ग्लासेस हमारे स्टीम करने के लिए तैयार है। तो स्टीम करने के लिए आपको एक पतीले में या किसी भी बड़े से बर्तन में पानी को गर्म करके स्टैंड रख के गर्म होने के लिए पहले से ही रख देना है। तो ये प्रोसेस आपको पहले ही करना होगा। तो यहाँ पे पानी हमारा पहले से ही गर्म था तो इसके का ढक्कन हटा के हम ग्लासेस को सेट कर देते हैं स्टैंड के ऊपर। आप चाहें तो प्लेट रख सकते हैं स्टैंड के ऊपर ताकि ग्लास इसमें अच्छे से स्टेबल रहें। तो यहाँ पे ग्लासेस को मैंने रख दिया है और हल्का हल्का सा गैप ज़रूर रखें ग्लासेस के बीच में। फ़िलहाल इतना ही गैप हो पा रहा है इनमें। तो यहाँ पे ग्लास हमारे अच्छे से सेट हैं, अब हम इसे कवर कर देते हैं। तो ध्यान रखें आपको डीप बर्तन का और थोड़े बड़े बर्तन का इस्तेमाल करना है। तो 10 से 15 मिनट के लिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पर स्टीम करना होगा। तो यहाँ पे टोटल 15 मिनट हो गए हैं तो मैं इसे चेक कर लूँगी। अगर आपका पानी ख़त्म हो जाए तो आप बीच में खोल के डाल सकते हैं पतीले में। तो ये नाइफ़ से मैं चेक कर रही हूँ, नाइफ़ एकदम साफ़ निकल रहा है, ड्राई निकल रहा है, इसका मतलब ढोकला हमारा तैयार है। तो ग्लासेस आप इसमें से निकाल के बाहर रख दें। तब तक हम इसके तड़का तैयार कर लेते हैं। तो हल्का जब तक ढोकला ठंडा होगा तब तक तड़का तैयार हो जाएगा। तो मैंने एक छोटा चम्मच तेल डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने डाल देंगे इसमें, यानी मस्टर्ड सीड्स। साथ ही में डाल देते हैं दो चुटकी हींग।
तो ये एकदम चटपटा पानी हम तैयार कर रहे हैं तड़के के लिए। इसी के साथ दो बीच से कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और साथ ही में फ्रेश करी पत्ता डाल दें और इनको हल्का सा हम क्रैकल हो जाने देते हैं, यानी हल्का सा भुन जाने दें कुछ सेकंड के लिए। फिर हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो डेढ़ कप मैं यहाँ पे पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा पानी होगा उतना ही हम ढोकला में डाल पाएंगे पानी, उससे हमारे जो ढोकला है वो और भी टेस्टी लगेंगे खाते समय। तो आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक भी डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालें। डेढ़ बड़ा चम्मच हम यहाँ पे चीनी डाल देंगे और आधे नींबू को निचोड़ के डाल देंगे। अब ये खट्टा मीठा पानी डल रहा है तो नमक भी रहेगा, चीनी भी रहेगी और नींबू भी रहेगा। इससे हमारा ये जो पानी है वो ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। अब हम क्या करते हैं, इसे दो मिनट के लिए पका लेते हैं। तो पहले इसे मिक्स कर दें अच्छे से और इसे हम दो मिनट के लिए पक जाने देंगे ताकि ये पानी थोड़ा पक सा जाए, इसमें सारी चीज़ों का फ्लेवर आ जाए, इसलिए हम इसे दो मिनट के लिए पका लेते हैं। दो मिनट बाद आप गैस को बंद कर दें और ये जो हमारा ढोकला के लिए पानी है बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी पानी बनता है। तो यहाँ पे ढोकला भी हमारे हल्के से ठंडे हो गए हैं, आपको इन्हें बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हल्के ठंडे हो जाएं फिर आप इसे निकाल सकते हैं। ढोकला बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। तो आप देख सकते हैं मैं पहले इसके किनारों को अलग कर दे रही हूँ ताकि ढोकला निकालने में आसानी हो जाए और जैसे ही ये किनारों से अलग हो जाएगा आप इसे निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप उल्टा करें, हाथों पे इसको निकाल सकते हैं और पीछे से टैप कर दें ग्लास को। और यहाँ पे हमारा ढोकला निकल गया है और आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से स्टीम हुआ है। इसकी आप जालियाँ देखकर समझ सकते हैं ये बहुत ही परफेक्ट स्टीम है। अब मैं आपको इसको पीसेस में कट करके दिखाती हूँ। इस ग्लास ढोकला की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि इसके जो पीसेस हैं ना वो बहुत ही अच्छे निकल के आते हैं। आप देख सकते हैं ये रुई जितना Soft बना है, ये देखिए। तो ढोकला के हम स्लाइसेस निकाल देते हैं और आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी जालियाँ आई हैं, जो इसका साइन है कि ये एकदम परफेक्ट बना है, मुझे कहने की ज़रूरत ही नहीं है। आप ये बड़ी से बड़ी फैमिली के लिए एक बार में इस ढोकला को बना सकते हैं क्योंकि ग्लासेस में काफ़ी सारे पीसेस निकल के आ जाते हैं और लास्ट में जब आप इसे पीसेस में काट लें फिर ये तड़का पोर ज़रूर करें ताकि इसका ये जो फ्लेवर है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाए। अगर आपको ये चीनी वाला तड़का नहीं पसंद है, सिर्फ खट्टा ही पसंद है, तो आप उसमें चीनी को स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ढोकला हमारा ईजिली ब्रेक हो गया है और एकदम Soft स्पॉन्जी बना है। ये देखिए, अगर आपको आज की ये झटपट ढोकला की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ढोकला बनाने के बाद अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।